हाई मेरे प्यारे दोस्तों, तो आज मैं आपको एक अलग टाइप की चॉकलेट कुलफी की रेस्पी बताने जा रही हूँ, जो कि मेरे बच्चों की फेवरेट है और इसका नाम है ओरियो कुलफी, तो ये कुलफी बहुत ही आसानी से आप घर पे बना सकते हैं, बहुत से बनाते हैं, ये ओरियो कुलफी घर पर और इसे ठंड़े converts करते हैं इससम में, तो ये ठंडी-खंडी ओरियो फ्लेवर्ट कुलफी यां सेट होके कर देंगे दियान रखी से बहुत जादा नहीं पीसना है नहीं तो आप ब्लेंडर यूज कर सकते थे यहां पर पस इसे स्लाइटली क्रश करना है बेलन के साहता सही ताकि हमें इसके पीसस मिलें यह देखिए इस तरह से तो बस हमें यही टेक्श्टर चाहिए इसे हम ट्रांस और उसमें मैं क्या कर रहे हूँ तीन से चार ओरियो बिस्किट्स ऐसे तोड़के डाल रहे हूँ और इसको हम पिसेंगे एकदम फाइन तो पहले हमने दरदरा रखा था और इसे हम करेंगे एकदम फाइन मतलब इसका आना एकदम हमें पाउडर बनाना है तो यह अच्छे स करेंगे हम पहले वाला बोल लेंगे जिसमें हमने ओरियोस डाले ते और इसमें हम क्या करेंगे एकदम सिम्undred है चार से पांच स्कूप हम आईस क्रिम के डालेंगे यह रेडीमेड वЕНील आइस क्रिम बहुत एजली मार्केट पर मिल जातीए आप कोई भी ब्राइन की यूज तो आज मैं यहाँ पर रेडिमेड आइस क्रीम ही यूज कर रही हूँ, पर अगर आप चाहें तो यहाँ पर इसके बदले दूद या फिर क्रीम भी यूज कर सकते हैं, तो दूद और क्रीम अगर आप यूज कर रहे हैं, तो 300 ml दूद या फिर 300 ml क्रीम ही यूज कर सकते हैं, ताकि पूरा Oreo का फ्लेवर ना वैनिल आइस्क्रिम में चला जाए। यह देखिए यह थोड़ी सी मेल्ट भी हो गई है बस हमें यही कंसिस्टेंसी चाहिए बहुत जादा कड़ भी नहीं होनी चाहिए क्यूंकि हमें इसको ट्रांसफर भी करना है मोल्स में तो आप इससे अब किसी भी डब्बे में एटाइट कंटेनर में या फिर कूलफी मोल्स में सेट कर सकते हैं तो आज मैंने ये वाले कूल्फी मोल्स लिये हैं यि मेरे पास घर पे यह पड़े थे काफी पूराने कूल्फी मोल्स हैं लेकिन बहुत ही काम के हैं इसे मैं फिल करूँगी अच्छे से इस मिक्श़र के साथ तो इस ऐसे फिल करते जाए ऊपर तकके औ और अब मैं क्या करूँगी, इसके उपर जो हमने पाउडर बनाया था ना, ओरियो का, इसके उपर ऐसे हम गानिश कर देंगे, तो सारे मोल्ड के उपर ये ओरियो का पाउडर इसे छड़क के उपर सेट कर लीजिए, तो यहां पे मैंने चार कुल्फी के मोल्ड भर लिए हैं ताकि इसके उपर ना, आइस क्रिस्टल ना जमें, तो सारे कुल्फी के मोल्ड अच्छे से कवर कर लीजिए, टाइटली, और अब हमें इसे फ्रीज करना है, 6-8 घंटों के लिए, या फिर ओवरनाइट भी अगर आप फ्रीज करेंगे, तो जाधा अच्छा होगा, तो मैं में हमें बहुत जाधा आसानी होगी, तो इसे बस हलका सा डिप करके इसे निकाल दीजिए, ये पानी कुनको ना बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए, आप रेगुलर पानी में यहाँ पर यूज कर रहे हूँ, और अब मैं क्या करूंगी न, एक आइस क्रीम स्टिक लोगी, और फिर इसके सेंटर में ऐसे डाल दोंगी अंदर तक ये ताकि एकदम अंदर तक जाके इसमें सेट हो जाए, और अब मैं क्या करूंगी न, आइस क्रीम स्टिक डालने के बाद, इसे हलका सा ट्विस्ट करूंगी, और आप देखेंगे कि आसानी से कुलफी बाहर आ रहे ह अरे वा, कितनी अच्छी कुलफी बनी है, एकतम मस्ट, चिल्ड और एकतम अच्छे से सेट हुई है, इसमें छोटे-छोटे पीसेस भी दिख रहे हैं, और उपर से जो ओरियो का क्रश हमने करके डाला है, वो भी बहुत ही अच्छा दिख रहा है, तो फ्रेंस कैसी लगी आ करके उन सारे दोस्तों के साथ जिनके बच्चे हों, मैं आपसे मिलते हुए एक और रेसिपी के साथ, अब तक अपना ख्याल रखिए, बाइ-बाई